नमस्कार, मैं जितेंद्र चौधरी और आप देख रहे हैं the big Why media. Election coverage में हम पहुंचे हैं टोंक सवाई माधोपुर लोकसभा सीट पर। दो बार से सुखबीर सिंह जौनापुरिया भाजपा के यहाँ सांसद है। 2009 में डेलिमिनेशन के बाद ये कॉन्स्टिट्यूएंसी एग्जिस्टेंस, एग्जिस्टेंस में आई थी। उससे पहले टोंक अलग और सवाई माधोपुर अलग लोकसभा क्षेत्र थे। नमो नारायण मीणा यहाँ से कांग्रेस के पहले सांसद रहे, उसके बाद दो बार भाजपा, अब कांग्रेस के प्रत्याशी हैं हरीश चंद्र मीणा। वहीं भाजपा से तीसरी बार सुखबीर सिंह जौनापुरिया को टिकट मिला है। हमारे साथ हैं निवाई पीपलू से विधायक Ram Sahay Varma. हम इनसे जानेंगे टोंक सवाई माधोपुर लोकसभा सीट पर भाजपा की क्या स्थिति है, तीसरी बार टिकट रिपीट हुआ है, क्या कोई एंटी इनकम्बेंसी है या भाजपा दो बार की तरह तीसरी बार भी हैट्रिक लगाने में सफल होगी, कैसी इनकी तैयारियां हैं। बहुत बहुत स्वागत है आपका विधायक जी। आ, आ, पहला विधानसभा क्षेत्र पड़ता है जयपुर की तरफ से हम निकलते हैं तो टोंक सवाई माधोपुर लोकसभा के लिए कैसी तैयारियां हैं भारतीय जनता पार्टी की इस सीट पर तीसरी बार आपका टिकट रिपीट हुआ है?
धन्यवाद। सुखबीर सिंह जौनापुरिया जी पिछले 10 साल से जितना टोंक जिले में रहे हैं, करीब 60% टोंक जिले में रहे हैं, 40% आपके सवाई माधोपुर में रहे हैं। लोकसभा होती है तो वो दिल्ली रहते हैं, लेकिन जितना टाइम उन्होंने दिया, और ये पहले सांसद ऐसे हैं जिन्होंने लगातार जैसे वार्ड पार्षद होता है ना, उस तरह से गांव-गांव गली-गली में घूमे हैं। और इनकी एक बहुत बड़ी खासियत है कि ये हमेशा हेल्प करते हैं, चाहे कहीं भी जाएं, वो हर आदमी इनका नाम जानता है कि जौनापुरिया जी।
लोकल स्तर पर बात करें, टोंक सवाई माधोपुर में केंद्र की कौन-कौन सी योजनाएं या लोकल, अ, स्तर पर कामकाज हुए हैं जिन कामों के बेसिस पर प्रधानमंत्री के चेहरे के अलावा कामों के मुद्दों पर चुनाव में वोट मांगे जा सकते हैं?
देखो, कामों का मैं आपको बता दूं, सोहिला से मालपुरा जिस रोड पे जाने में 3 घंटे लगते थे, आज की तारीख में 1 घंटे में पहुंचते, इतना बढ़िया रोड बनाया। आपके बौड़ी से लेकर के निवाई तक वो पूरा रोड कंप्लीट हो गया। आपके छाण से लेके टोडा राय सिंह होते हुए दूध निकलता, इतने बढ़िया काम हुए हैं कि हर आदमी इसकी कर रहा हो, और ये सब मोदी जी के राज में हुआ है। इसके अलावा जो भी केंद्र की योजनाएं थी, 16 या 17 जितनी योजनाएं, हर उसका फायदा गरीब को, अंतिम व्यक्ति को ये मौका मिल रहा है। पिछले 10 साल का भारत और पिछले उससे 14 से पहले का भारत आप ही खुद कंपेयर कर लें, जनता से पूछ लें, आदमी बहुत खुश है। और सिर्फ और सिर्फ मोदी जी का विजन, जौनपुरिया जी नहीं है, विजन और कोई नहीं है, केवल और केवल मोदी जी का विजन है। और मोदी जी की वजह से ये सारा सब कुछ हो रहा है। हर आदमी, चाहे कांग्रेस के जो बड़े बुजुर्ग हैं जो कांग्रेस को वोट देते हैं 60 साल से, वो खुद भी कहते हैं भाई देखो काम तो जो मोदी जी ने किया, इससे बढ़िया काम किसी ने नहीं किया और हम तो मोदी जी को वोट देंगे।
sachin pilot की, अ, सीट मान लें टोंक पसंदीदा सीट है, उनके साख का सवाल है, अ, काफी क्रेज है उनमें, गुर्जर समुदाय बहुतायत में है, चैलेंजिंग नहीं लगता ये चुनाव हरीश चंद्र मीणा के लिए? उन्होंने कहा कि ये मेरा चुनाव है।
देखिए, वो sachin pilot साहब राष्ट्रीय लेवल के लीडर हैं और बहुत अच्छे लीडर हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है। लेकिन जहाँ तक सवाल आता है यहाँ का सवाई माधोपुर लोकसभा क्षेत्र का, टोंक सवाई माधोपुर का, उनका उतना क्रेज इस संसद सांसद के साथ में नहीं है जितना को और जगह हो सकता है। जैसे दौसा के लिए वो कह रहे हैं कि आपसे मैं वोट मांग रहा हूँ, यहाँ पे इतना नहीं है। अच्छे हैं और वो कभी भी ऐसी कोई बात नहीं बोलते हैं जिससे उनको ये लगे कि कोई जनता नाराज हो गए।
दो बार सुखबीर सिंह जौनापुरिया बावन प्रतिशत के मार्जिन से जीते, इस बार क्या उम्मीदें हैं और क्या, आ, उम्मीदें काम को लेकर, क्या उम्मीदें मार्जिन को लेकर कि मार्जिन बढ़ेगा या बावन प्रतिशत जो दो बार उनका रहा वही रहेगा?
देखो, पिछले बार वो करीब मेरे हिसाब से सवा लाख वोटों से जीते हैं। इस बार जो जीत का आंकड़ा हमने जो टारगेट ले रखा तीन लाख से ऊपर का ले रखा, निवाई हो गया, मालपुरा हो गया, उनियारा हो गया, टोंक हो गया, चारों में उनको लीड मिलने वाली है और इस लीड को कोई रोक नहीं सकता। जिस तरह से बाईस तारीख को राम राज्य की स्थापना हुई, जिस तरह से धारा तीन सौ सत्तर हटाई, जिस तरह से इन्होंने भगवान राम का मंदिर बना, इन चीज़ों को आम जनता जानती है। कांग्रेस बीजेपी का मुद्दा ही नहीं है, मुद्दा केवल ये है कि मोदी जी ने कितने अच्छे काम किए और यही वजह है जिसकी वजह से आज जौनापुरिया जी को घर घर उनका नाम जानते हैं, इसलिए उनको पहचान कराने की जरूरत नहीं है।
क्या लोकल स्तर की आप पहली बार विधायक बने निवाई से, आप एज अ विधायक अपने सांसद से उम्मीदें रखें कि केंद्र में वो आपकी विधानसभा की आवाज़ें उठाएं, ऐसे लोकल स्तर की कुछ मुद्दे, कुछ मांग, कुछ कमियां जो यहाँ बाकी रही, आप उम्मीद करेंगे?
पिछले दस साल में उन्होंने इस लोकसभा क्षेत्र के कई मुद्दे उठाए हैं। बात मेरे विधायक बनने की नहीं, अठारह में विधायक चुनाव लड़ा था, मैं हार गया था, लेकिन उन्होंने हमेशा निवाई का बहुत ध्यान रखा है। जोधपुरिया देवधाम यहाँ पे बहुत बड़ा स्थल है, हर भावता हमारे यहाँ का जो आश्रम है बहुत बड़ा आश्रम है, डिगी कल्याण जी का है बहुत बड़ा आश्रम है, आपके नटवाड़ा जो बद्री विशाल जी का मंदिर है बहुत बड़ा धाम है। तो इन चीज़ों पे इनका हमेशा फोकस रहता है, धर्म के प्रति इनकी बहुत अच्छी भावना रहती है और ये हमेशा देने वाले बने, कभी लेने वाले नहीं बने। आदमी होता है, सांसद कई ऐसे होते हैं, इससे पहले भी सांसद रहे, नमोनारायण जी रहे, चाहे जब रिजर्व सीट थी है उस टाइम पचेरवाल जी रहे, रामकुमार बैरवा रहे, कभी भी किसी सांसद ने इतना टाइम नहीं दिया जितना ये टाइम दे रहे हैं। तो आम आदमी के घर घर में और हर आदमी के दिल में इनकी पहचान है कि जौनापुरिया जी बहुत बढ़िया आदमी।
लोकसभा चुनाव से इतर आपकी बात करें, आप पहली बार विधायक बने हैं, वीआरएस लिया था सरकारी नौकरी से, क्या ऐसा मन हुआ कि सरकारी नौकरी छोड़कर राजनीति की तरफ आपका मन डोल पड़ा, फिर आप राजनीति में आए और इस बार आपने सफलता की सीढ़ी चढ़ी?
देखिए, मैं धर्म जागरण में काम करता था। हर आदमी कोई ना कोई अपेक्षा होती है और कोई ना कोई आदमी का मन का भाव होता है। पूरे मैंने छब्बीस सत्ताईस साल मैंने नौकरी करी है, लेकिन मेरी हमेशा ये भावना होती थी, चाहे छात्र राजनीति हो, चाहे कॉलेज राजनीति हो, या जो सामाजिक काम हो, जैसे मैं अखिल भारतीय रेगर महासभा का राष्ट्रीय अध्यक्ष रहा, राष्ट्रीय महामंत्री रहा, सॉरी, अंबेडकर वेलफेयर सोसाइटी का मैं करीब तेरह साल तक कोषाध्यक्ष और विभिन्न पदों पर रहा, क्योंकि सामाजिक जुड़ा, जुड़ाव मेरा रहा है। इस वजह से मुझे जो भी मेरे संगठन के कार्य वो लोग हैं या पार्टी के लोगों ने, और मैंने भी उनसे अपील करी कि मुझे राजनीतिक क्षेत्र में जाना, मुझे 2018 में वीआरएस लिया और मैंने टिकट दिया, टिकट दे के मैं चुनाव लड़ा और चुनाव लड़ने के बाद हार जीत चलती रहती है, लेकिन मैंने कभी फील्ड नहीं छोड़ा।
बारह हजार वोटों से आपने प्रशांत बैरवा को इस चुनाव में हराया। निवाई पीपलू की विधानसभा के लोगों ने आपको अपने जनप्रतिनिधि के रूप में चुना। आपकी सरकार आई, सौ दिन में आ, कुछ कामों का आपने कहा, वादे किए कि सौ दिन में वो काम पूरे होंगे। कितने काम पूरे हुए? क्या और आपका विजन है इस विधानसभा क्षेत्र के विकास के लिए?
देखिए, जो सौ दिन की बात कर रहे हो ना, आप जनता से पूछ लें, जो जो काम उन्होंने बताया मैंने पूरे किए हैं, नब्बे परसेंट काम पूरे हो गए, दस परसेंट आचार संहिता लग गई, वो काम भी अब जैसे ही पंद्रह जून के बाद आचार संहिता हटेगी वो काम भी पूरे करेंगे। और कोई भी अधिकारी कर्मचारी है, सारे अपने हिसाब से इतने बढ़िया हैं, जिनको मैं कहता हूँ भी दस दिन में ये काम करके जनता को देना, तो वो देते ही हैं।
कोई ऐसी एक प्रमुख समस्या जो आपका सपना रहा हो कि अपने विधानसभा की उस समस्या को आप खत्म करेंगे?
कई समस्याएं ऐसी थी, कई गांव बीसलपुर से जुड़े हुए नहीं थे। मैंने वादा किया था चुनाव के टाइम में, आज वहाँ पे छः छः सात साल बाद में बीसलपुर का पानी आ गया, लोग बाग बहुत खुश हैं। इसके अलावा कई रोडों का काम था, मैंने बजट पास करवाया और उसके अंदर वो रोडों का काम शुरू हो गया, बस वो आचार संहिता के बाद उसकी तीव्रता आ जाएगी।
लोकसभा चुनाव के मद्देनजर रखते हुए अपने विधानसभा और लोकसभा की जनता के लिए आपका क्या संदेश है?
राम का राज्य, राम का देश और मोदी जी की जो परिकल्पना आने वाले पंद्रह साल में, आने वाले दो हज़ार सैंतालीस के विकसित भारत की, मेरी यही है कि सब मोदी जी को चुने, भारतीय जनता पार्टी के बने। जो शेष बचे हुए काम है, लोग कहते हैं कि संविधान खत्म कर देंगे, जबकि ऐसा कुछ ही नहीं है। संविधान में ऐसी कोई वो नहीं है कि इसको खत्म कर दिया जाए, अमेंडमेंट कर सकते हैं लेकिन संविधान खत्म नहीं कर सकते हैं। तो इस तरह ये जो कांग्रेस वाले जो अब इनके पास कोई एजेंडा ही नहीं है, इनको केवल लोगों को बरगलाना। जैसे पिछले लोकसभा चुनाव, वो राज्य राजस्थान के जो चुनाव हुए थे दो हज़ार अठारह वाले, इन्होंने कहा कि एक दो तीन चार दस बोलते बोलते आपका कर्जा माफ हो जाएगा, आज तक हुआ क्या कर्जा? इसीलिए ये जो झूठ फाकड़ की है, आम आदमी इनको समझने लग गया कि झूठ फाकड़ चलने वाली नहीं है। मोदी जी का राज है। पिछले दस साल में जितने, चाहे महिलाएं हो, चाहे दलित समाज हो, चाहे ओबीसी वर्ग हो, चाहे जनरल समाज हो, सबके लिए काम किया है। कोई व्यक्ति, और ये धर्म ना धर्म देखते ना जाति देखते। जैसे आज पीएम आवास योजना में जो मकान मिलते हैं सभी धर्मों को मिलते हैं, मुस्लिम को भी मिलता है, हिंदुओं को भी मिलता है, एससी वालों को मिलता है, तो सारे काम बढ़िया हो रहे हैं।
बहुत बहुत धन्यवाद आपका। ये थे हमारे साथ निवाई पीपली से विधायक Ram Sahay Varma. बने रहिए हमारे साथ टोंक सवाई माधोपुर लोकसभा के और अपडेट्स के लिए। धन्यवाद।